Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics related video lecture. So in this video I will explain a question about whole pressure. Very very important question. यानी यहाँ पे हम दो QUESTION करने वाले हैं जो कि एक दूसरे से रिलेटेड है। कोई भी QUESTION पूछ लिया जाता है, काम आपको एक ही करना, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, हम उसके बारे में बात करेंगे। बड़े अच्छे QUESTION है, इंपॉर्टेंट QUESTION है। इससे पहले अगर आपने Whole Pressure का वीडियो नहीं देखा है तो ये आपको कुछ समझ नहीं आने वाला, मैं पहले ही बता देता हूँ। अगर आपने Whole Pressure के वीडियो देख रखे हैं, आप हमारे PLAYLIST में जाओ, Whole Pressure को क्लियर करो, Whole Pressure होता क्या है, और इसके अलावा और भी आपको इंपॉर्टेंट QUESTION देखने हैं जो एग्जाम में आने लायक QUESTION है, तो हमारी PLAYLIST में विजिट करो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है या फिर आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में या आई टैब पे मिल जाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दो QUESTION कराऊंगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो पूरा जरूर देखें, QUESTION आपको 100% अच्छे से समझ में आ जाएंगे और ये QUESTION हो सकता है आपको एग्जाम पेपर में देखने को मिल जाए। तो बात करते हैं यहाँ पे हम QUESTION के बारे में, और QUESTION हमारे को गिवन है यहाँ पे कि अ होलो वेटलेस हेमीस्फीयर, क्या दे रखा है आपको, हेमीस्फीयर दे रखा है। डायग्राम अभी आपको बताएंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। A hollow weightless hemisphere with a plane base, plane base के साथ में है, प्लेन बेस मतलब उसको बीच में से काट दिया गया है, ठीक है। Is filled with water and hang by means of, uh, like, uh, means of a string, one end, uh, one end of which, uh, like attached to a point of the rim. तो डायग्राम देख लो ताकि आपको QUESTION समझ में आ जाएगा। ये एक होलो स्फीयर है, अब ये इसका रिम है, मतलब ऊपर वाला पार्ट है, इसके एक एंड से उसको लटका दिया गया है सरफेस के ऊपर, ठीक है। अब इसके अंदर भैया वाटर भरा गया, यहाँ पे देख लो वाटर भरा गया, वाटर भर देते हैं इसके अंदर, एक सेकेंड अभी भर देते हैं, चलो थोड़ा ग्रीन वाटर भर देते हैं इसके अंदर। ये इस टाइप से इसमें क्या किया गया, पूरा का पूरा इसको फिल किया गया वाटर के साथ में, ठीक है। इस टाइप से इसने फिल किया गया, ठीक है। हालांकि वाटर ब्लू होता है पर हम यहाँ पे ग्रीन भर देते हैं, चलो कोई बात नहीं, हमने उसमें थोड़ा सा कलर मिला दिया, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब देखो क्या कह रहा है आपको QUESTION, क्या कह रहा है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। देखो अब QUESTION ये कह रहा है भैया, QUESTION यहाँ पे ये है कि आपको यहाँ पे जो रेशियो है ना इसके like, uh, prove that the whole pressure on the curve surface and the base are in the ratio of 19 ratio 8। यानी कि इसका, इसका जो जो कर्व सरफेस है उस पे जो रेशियो बन रहा है, उस पे जो Whole Pressure है उसका, और ये वाला जो पार्ट है ना इसका रिम यानी कि बेस, उस, उस पे जो Whole Pressure है उन दोनों का रेशियो लेना है, ठीक है। बड़ा सिंपल सा QUESTION है। अब इसमें आपको दो चीज कही है, ठीक है, दो चीज का आपको ध्यान रखना है। अब देखो पहला ये ध्यान रखना है, जब हम Whole Pressure के लिए बात करेंगे तो Like Whole Pressure के लिए बात करेंगे तो हमको सेंटर ऑफ ग्रेविटी चाहिएगा। Depth of centre of gravity जिसको हम Z1 and Z2 कहते हैं। तो Z2 जो होगा या Z1 जो होगा, एक हमको सर्कल के लिए लेना पड़ेगा, तो सर्कल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पे होता है, और एक हमको क्या लेना पड़ेगा, कर्व सरफेस का लेना पड़ेगा, जो कि हमने यहाँ पे लेट कर रखा है। ठीक है, तो उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, हम कैसे इस QUESTION को कर रहे हैं बिल्कुल इजीली सम-, समझाएँगे। प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं, कौन सा प्रोसेस क्यों करेंगे वो भी मैं आपको रीजन के साथ बताऊँगा। सबसे पहले इसका नामकरण कर देते हैं। तो भैया ये ए है, ये एन है, यहां से इस पॉइंट को मैं ओ पॉइंट कह देता हूं, ये पॉइंट हमारा जी टू पॉइंट हो जाएगा, ये पॉइंट जी वन पॉइंट हो जाएगा, इसको हम कह देते हैं भैया एम। और यहां से अगर हम इसको ज्वाइन करते हैं, ये वाली जो लाइन है इसको हम यहाँ पे एन कह देते हैं। I think दिख नहीं रहा होगा, चलो ये एन हो जाएगा। ओके, अब देखो भैया वर्टिकल के साथ में थीटा एंगल बना रहा है, कितना बना रहा है, ये थीटा हो जाएगा, तो यार ये भी थीटा हो जाएगा, तो यहां से हमारे पास में ओ के कितना आ जाएगा भैया, अगर हमने इसकी रेडियस को ए लेट किया है तो। देखो कर लेते हैं, समझ लेते हैं। Now let the radius of hemisphere, जो हेमीस्फेयर है हमारा उसकी जो रेडियस आपको यहाँ पे मिल रही है, हेमीस्फेयर है ना सर, हाँ ठीक है, हेमीस्फेयर ही तो है यार। चलो तो आपको यहाँ पे हेमीस्फेयर दे रखा है, उसकी रेडियस की बात करते हैं। हमारे पास में हेमीस्फेयर जो है, हेमीस्फेयर, चलो तो radius of hemisphere that is equals to A, हमने रेडियस को, हेमीस्फेयर की रेडियस को ए ले लिया है। अब क्या करते हैं, देखो समझते हैं इसको आगे क्या करना है अपने को। यहां से ओ जी डैश, ओ जी डैश जो है उसका वैल्यू क्या है, ओ जी डैश जो है वो सेंटर ऑफ सॉलिड हेमीस्फेयर। देखो एक बार, एक, एक बात आपको यहाँ पे कही है, इसने थोड़ा सा आप गौर करना, एक बार क्या कह रहा है, होलो, होलो वेटलेस, पहले तो ये कह रहा है होलो है, फिर उसमें वाटर भरा गया। देखो दो चीज ध्यान रखनी है, hollow hemisphere with a plane, hollow है एक बार पूरा आपको खाली करना है सॉलिड, और जब उसमें लाइक वाटर भरेंगे तो वो सॉलिड हो जाएगा। दो चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, वाटर भरेंगे तो क्या हो जाएगा, उसमें सॉलिड हो जाएगा। तो दो केसेस में आपको यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालनी है, तो हम देखते हैं कैसे निकालेंगे। अब यहाँ पे लाइक ओ जी वन जो है ना, ओ जी वन जो है ना, वो ले लेते हैं हम centre of gravity of solid homo, solid hemisphere, solid hemisphere, solid मतलब जब हमने वाटर भर दिया, ठीक है। और ओ जी टू जो है वो क्या हो जाएगा, centre of gravity of hollow hemisphere. ये हमने होलो हेमीस्फेयर के बारे में बात किया। दो, दो सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपको लेने पड़ेंगे, इसलिए मैंने जी वन जी टू पहले ही लिख दिया है। अब क्या करेंगे, हम सीधा प्रेशर निकाल लेते हैं, और क्या और करना ही क्या आपने को, जेड वन निकाल लो। जेड वन क्या होता है, जेड वन का मतलब होता है depth of centre of gravity of hemisphere.
हेमी स्फेयर के सेंटर ऑफ ग्रेविटी को हम यहाँ पे क्या कह देंगे, ओके कह देंगे। ओके हम इस ट्रायंगल से निकाल लेंगे। ये वाली जो डिस्टेंस है ना भैया वो कितना हो जाएगा, अगर हम इसको ए लेट कर रहे हैं तो ये ए कॉस ऑफ थीटा हो जाएगा। यहाँ से कितना हो जाएगा, ए कॉस ऑफ थीटा हो जाएगा। तो इसको हम क्या कह देंगे कि हमारा जो ए के है ना यहाँ से, सॉरी ओ के यार, ओ के जो मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, ए कॉस ऑफ थीटा आपको यहाँ से मिल रहा है। थीटा वर्टिकल के साथ में एंगल है, theta be the angle, let let theta be the angle with vertical, with vertical. तो वर्टिकल के साथ में जो एंगल है वो कितना है, थीटा है, उसका इंक्लिनेशन आई थिंक दिया हुआ होगा इंक्लिनेशन, चलो नहीं दिया तो हमने थीटा लेट कर लिया। चलो अब क्या करना, ये हमने किससे निकाला, बाय द ट्रायंगल, यहाँ पे लिख देते हैं यार, पूरा एक्सप्लेनेशन कर दूंगा मैं। तो ये क्या हो जाएगा, by the triangle A O K, A O K से हमने इसको यहाँ पे निकाला। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहां से हम क्या कर सकते हैं, एक्चुअली अपने को रेशियो क्या दे रहा है वो देखो, रेशियो दे रहा है नाइनटीन रेशियो एट, तो हमको कोई ना कोई न्यूमेरिकल वैल्यू इसमें मिलेगी। तो एक्चुअली मैं अगर आपको कहूं तो लाइक इसका जो सॉलिड और इनके जो लाइक सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होता है ना वो क्या क्या होता है, मैं यहीं पे लिख देता हूँ, चलो मैं उसको बाद में लिख रहा था पर अब मैं यहीं पे लिख दूंगा कि ओ जी वन जब सॉलिड हेमीस्फेयर होता है ना तो उसका क्या होता है, थ्री ए बाई एट होता है जब ए इसकी रेडियस होती है तो, और जब ए रेडियस नहीं होती है तो क्या होता है, ए बाई टू हो जाता है, नाइन बाई टू नहीं ए बाई टू, ठीक है, ए बाई टू। अब देखो क्या मतलब हुआ, यानी कि ये वाली जो डिस्टेंस है यहां से यहां तक की, समझना यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है इसकी, आई थिंक मैंने उल्टा लिख दिया, ये जी टू पॉइंट होना चाहिए, ये ए वन पॉइंट होना चाहिए, सॉरी जी वन पॉइंट होना चाहिए, ठीक है ठीक है, ये वाला जी वन होगा, ये वाला जी टू होगा, ओके। यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, थ्री ए बाई एट, कितना हो जाएगा ये थ्री ए बाई एट हो जाएगा। और ये वाली जो पॉइंट है ना जी टू से ओ तक की, वो कितना हो जाएगा भैया, ये ए, ए बाई टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ए बाई टू हो जाएगा। अब दिख रहा होगा थोड़ा सा आपको, बट ये थ्री डायग्राम है तो थोड़ा लाइक इधर उधर हो सकता है। हालांकि ये भी ए बाई टू है, ये भी ए बाई टू, एक्चुअली वो है तो रेडियस ही ना, भाई रेडियस तो पूरी इक्वल ही होती है, ये चीज आपको भी ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। डायग्राम में थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है। अब देखो, अब यहां से अपन ट्राइंगल ले रहे हैं भैया, by triangle A G G one O. अब ए जी वन ओ जो इस टाइप से बन रहा है, ठीक है, ए जी वन ओ इस टाइप से बन रहा है, ठीक है, यहाँ से ऐसे नहीं बन रहा होगा, 90 डिग्री ओ पे बन रहा है, ऐसे बन रहा है। तो ये ए है, ये ओ है, यहाँ 90 डिग्री है और ये जी वन है, तो भैया ये थ्री ए बाई एट है और ये कितना है, ए है। तो हम यहाँ से हाइपोटेनियस निकाल सकते हैं भैया, इसको मैं एच कह देता हूँ, हाइपोटेनियस। तो h is equal to root of three square plus, यहां से आपके पास में क्या हो जाएगा, थ्री स्क्वायर प्लस ये आ जाएगा आपके पास में, हम्म, एक सेकेंड, थ्री स्क्वायर कैसे हो गया, हम्म, चलो ए स्क्वायर, हाँ चलो इसको ऐसे लिखते ना, थ्री ए बाई एट का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये हो जाएगा ए स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो h is equal to आपको क्या मिलेगा यहाँ से, h is equal to यहाँ से क्या मिल जाएगा, ये हो जाएगा रूट ऑफ थ्री ए, तो ये हो जाएगा nine A square plus एट ए स्क्वायर, सही है, अपॉन क्या हो जाएगा एट। तो यहाँ पे इसका भी स्क्वायर होगा और इसका भी स्क्वायर होगा। ओके, अब यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करना, ये रूट पूरे पे, तो h की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ से a बाहर आ जाएगा, ठीक है, a बाहर आ जाएगा, यहाँ से a को हम बाहर लिख देंगे, तो एक्चुअल में a ले लेते हैं, यहाँ पे a लेते हैं या फिर इसकी डिस्टेंस लेते हैं, कॉफिशिएंट भी ले सकते हैं वैसे, चलो a ले लिया हमने, कोई बात नहीं। अब देखो अब ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका स्क्वायर करेंगे तो 64 प्लस नाइन कितना हो जाएगा, 73 हो जाएगा। तो यहाँ से जब इसकी वैल्यू लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 73 ए स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा, यहाँ पे 64 हो जाएगा, ठीक है। अब इसका रूट कर देंगे तो ये ऊपर आ जाएगा हमारे पास में रूट सेवेंटी थ्री ए अपॉन ये हो जाएगा एट। ओके, ये हमारे पास में इसका हाइपोटेनियस आ गया। अब देखो ये हाइपोटेनियस आया, इससे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हमने जो ये वैल्यू निकाला है, हमने यहाँ पे जो वैल्यू निकाला है कॉस थीटा का, ये किसके इक्वल होगा, ओके के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये ओके जो है वो किसके इक्वल होगा, एक काम करते हैं हम यहाँ से, आ, हम यहाँ से sine theta and cos theta निकाल लेते हैं। चलो यहाँ से क्या करते हैं, sine theta and cos theta निकाल लेते हैं। तो sine theta and cos theta जब हम यहाँ से निकालेंगे तो साइन थीटा क्या होता है, अगर हम बात करें तो परपेंडिकुलर, अगर हम लिखते हैं यहाँ पे साइन थीटा ये होता है, एक सेकेंड, साइन थीटा ये होता है, चलो साइन थीटा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर कौन सा होता है भैया, इसमें ये परपेंडिकुलर है, अगर हम थीटा यहाँ पे ले रहे हैं, थीटा एक्चुअली यहाँ पे है, तो परपेंडिकुलर कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा जी वन ओ डैश। तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, थ्री ए बाई एट हो जाएगा। उसमें क्या करना है आपको, डिवाइड करना है हाइपोटेनियस का। हाइपोटेनियस क्या है भैया यहाँ पे, root seventy three by eight हो जाएगा, एट से एट कैंसिल हो जाएगा, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो साइन थीटा का वैल्यू मिल जाएगा आपको three by root seventy three. क्या हो जाएगा, three by root seventy three. इसी टाइप से कॉस थीटा का जो वैल्यू मिल जाएगा वो एट में डिवाइड हो जाएगा, इसमें डिवाइड करना है ना भैया, इसमें करेंगे ए में, तो ये हो जाएगा eight by seventy root seventy three. अरे भैया ये हो जाएगा यहाँ पे बेस अपॉन, ये बेस हो जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस हो जाएगा, तो ये सेवेंटी थ्री आ जाएगा। तो कॉस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू हमने यहाँ से निकाल ली, तो यहाँ पे है ना हम कॉस थीटा की वैल्यू पुट कर देते हैं यार, तो ये क्या हो जाएगा एट ए, कॉस थीटा की वैल्यू क्या है eight A root seventy three. और एक बात और ध्यान रखो, यहाँ से ये एम एन जो है ना वो ए के के इक्वल है, तो यहाँ से ये एम एन भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये भी आगे हमारे काम आने वाला है। चलो अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट हम देखते हैं क्या, ये हमने सारा वैल्यूज जो है उसकी निकाल ली है। अब क्या करेंगे यहाँ पे, जो हमारे पास में ये वाली वैल्यूज हैं इनको हम यहाँ पे पुट करेंगे, तो एक और हम यहाँ पे लाइक फॉर्मूला निकाले, एक और हमको वैल्यू निकालना है, और वो वैल्यू किसका चाहिए अपने को, वो वैल्यू चाहिए इसका N G dash, N G two का, ठीक है, किसका चाहिए हमको, एन जी टू का वैल्यू हमको यहाँ पे चाहिएगा। तो नाउ लिखते हैं triangle, by the triangle.
ओ एन जी टू, आप देख सकते हैं एन जी टू का कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, इस टाइप का एक ट्रायंगल बन रहा है, ये वाला एक ट्रायंगल हो जाएगा ये इस टाइप से, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा, ये एन, ये जी टू हो जाएगा। अब ये वाला एंगल थीटा है, आप देख सकते हैं कैसे है, ये मैंने आपको आई थिंक बता दिया होगा, क्योंकि ये वाला पूरा 90 है तो ये पूरा 90 माइनस थीटा हो जाएगा। अगेन ये पूरा 90 है तो 90 माइनस 90 माइनस थीटा, देखो 90 माइनस 90 माइनस थीटा, तो ये तो थीटा मिल गया ना आपको, मतलब ये वाला एंगल क्या हो जाएगा यहाँ पे थीटा बन जाएगा, तो ये वाला एंगल थीटा हो जाएगा। अब ये वाला पूरा हाइट आपको ए बाई टू दे रहा है, है ना, ये जी वन जो है, जी वन से G one, sorry G two, I think G two, हाँ जी टू से ओ तक की डिस्टेंस, ये जी वन नहीं जी टू ले रहा है ना भैया, जी टू से ओ तक की डिस्टेंस, तो हमने ए बाई टू लेट किया, उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक की डिस्टेंस, उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी भाई, ठीक है, होलो, होलो स्फीयर का, ठीक है, सॉलिड और होलो का अलग अलग होता है। तो यहाँ से आपके पास में एन जी टू जो मिल रहा है वो A by two sine theta मिल रहा है, और यार साइन थीटा तो हमने निकाल रखा है ना, तो ये हो जाएगा ए बाई टू, यहाँ पे आ जाएगा थ्री रूट सेवेंटी थ्री, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया, चलो ये सारी चीजें हमने निकाल ली। अब आपको क्या करना, सीधा प्रेशर निकालो यार। हम प्रेशर की बात करते हैं तो प्रेशर निकाल देते हैं टी वन, पहले हम टी वन प्रेशर निकालेंगे, तो ये क्या हो जाएगा rho G S one Z one bar. अब यहाँ से जेड वन बार क्या हो जाएगा, देखो जेड वन बार हो जाएगा ये, जेड वन बार निकालना है ना, जेड वन बार हो जाएगा ओ एन। तो पहला हम जो निकाल रहे हैं वो कहाँ निकाल रहे हैं, on the base, on the, देखो whole pressure on the base, तो बेस पे निकाल रहे हैं, बेस कह दो या ऊपर वाला जो सर्कुलर पार्ट है वो कह दो, ठीक है, whole, whole pressure on the base, या फिर आप ऐसा कर दो सर्कुलर पार्ट, जो सर्कल है हेमिस्फीयर का जो ऊपर का सर्कल बन रहा है उसका निकाल रहा है, उसके लिए जेड वन क्या हो जाएगा, ओ एन हो जाएगा, और ओ एन का वैल्यू अभी हमने निकाल रखा है, ओ एन का वैल्यू अभी निकाला हमने, सॉरी ओ एन नहीं यार, ओके ओ एन नहीं है, ओ के है, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ओके हो जाएगा, और ओके वैल्यू हमने निकाला eight A by root seventy three. अब इसको पुट कर दो यहाँ पे, तो टी वन क्या हो जाएगा, rho g pi r square, ठीक है, पाई ए स्क्वायर ले लो, सर्कल का एरिया पाई ए स्क्वायर, ये एरिया होता है, ये हो जाएगा eight A upon root seventy three. तो सिंप्लीफाई कर दो तो टी वन आ जाएगा eight upon root seventy three pi, rho g pi a cube हो जाएगा। This is equation number one, ठीक है। अब क्या कर दो, अब क्या कर दो, सिमिलरली लिख दो, whole pressure on the curve surface, curve surface, whole pressure on the curve surface, तो कर्व सरफेस पे जो उनका बन रहा है वो निकाल लो, तो क्या हो जाएगा, इसको हम टी टू कह देते हैं भैया, टी टू क्या हो जाएगा, रो जी एस, ठीक है, ये हो जाएगा जेड टू बार। अब यहाँ पे जो जेड टू बार आएगा ना, ध्यान रखना, यहाँ पे जो जेड टू बार आएगा ना वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे वो हो जाएगा ये पूरा, वो क्या हो जाएगा, ये वाला पूरा M, M G two, M G two, M G two में क्या आएगा, ये भी आएगा और ये भी ऐड होगा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इसका जो आएगा उसको हम कहेंगे एम जी टू, और भैया एम जी टू जो होगा ना वो M N plus N G two होगा। अब एम एन की वैल्यू तो क्या हो जाएगी, वही सेम ओके के इक्वल हो जाएगी, भाई एम एन की वैल्यू तो ओके के इक्वल हो जाएगी, हमने ऊपर लिख दिया है, तो eight A upon root seventy three. अब आप देख सकते हैं, बता देता हूं आपको, बता देता हूँ। देखो ये एम एन है और ये ओके है, दोनों इक्वल हो जाएँगे। अब एन जी टू की वैल्यू अभी हमने निकाला है, एन जी टू की वैल्यू अभी हमने निकाला है, कितना है यार, ये रहा हमारे पास में A by two three root seventy three, तो क्या हो जाएगा A by two three root seventy three हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये आ गया हमारे पास में जेड टू, इसको यहाँ पुट कर लो, इसको यहाँ पुट कर लो, तो ये हो जाएगा T two is equal to rho g. अब यहाँ पे curve surface area of hemisphere that is two pi A square, ठीक है, कितना हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर होता है, फिर two pi, two pi R square तो टू पाई ए स्क्वायर लिख दिया हमने, ये वाली वैल्यू रख दो यहाँ पे eight A upon root seventy three plus A by two three upon root seventy three आ जाएगा हमारे पास में इसका Z two. Depth of centre gravity, centre of gravity from free surface, बस यही होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, तो क्या कहा, इसका रेशियो निकालना है, रेशियो निकालना है तो ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर टू। तो क्या कर दो, T one upon T two कर दो, या T two upon T one करोगे तो मिलेगा आपको ना। यहाँ पे आप टी टू अपॉन वैसे कर सकते हो, फिर उसका उल्टा कर दो यार, बात तो वही है। तो यहाँ पे हमारे पास में टी वन ये ऊपर रहा, आपके पास में क्या है eight upon root seventy three rho g pi A cube, equation number one है, ठीक है। इसमें हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे नीचे वाले टर्म का, तो एक सेकंड यार, T two upon T one करना था, sorry T two upon T one करना था ना यार। ये हो जाएगा rho g two pi A square और ये हो जाएगा eight A root seventy three A by two three upon root seventy three upon क्या करना है आपको यहाँ पे, इसके अंदर डिवाइड करना है आपको eight by root seventy three rho g pi A cube. तो यार रो जी रो जी हट जाएगा, पाई से पाई कट हो जाएगा, यहाँ से ए ये इससे कट हो जाएगा, ये एट इसका फोर आ जाएगा यहाँ पे। तो अल्टीमेटली आप जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, आपको यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं, थोड़ा और सिंप्लीफाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा eight A upon root seventy three plus ये हो जाएगा A by two three root seventy three upon ये हो जाएगा four upon root seventy three into A. अब देखो यहाँ से क्या करो, रूट सेवेंटी थ्री का ले लो, एलसीएम ले लो, तो root seventy root seventy three cut हो जाएगा और ये आ जाएगा एट ए कॉमन ले लो। सबसे पहले तो काम करो ऊपर से ए कॉमन ले लो, ए कॉमन ले लिया हमने। अब क्या, अब क्या करो, रूट सेवेंटी थ्री कॉमन ले लो, वो भी हमने कॉमन ले लिया बाहर। अंदर क्या बचा, अंदर हमारे पास में बचा eight plus three by two, ठीक है। अपॉन क्या हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, four upon root seventy three into A, A से ए हट गया, ये यहाँ से ये हट गया। अब क्या बचा आपके पास में, इसको सिंप्लीफाई करो तो ये कितना हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस नाइन, ये हो गया sixteen, sorry sixteen plus three upon two upon ये हो जाएगा फोर, तो ये हो जाएगा ऊपर आ जाएगा आपके पास में, आ, यहाँ पे आ जाएगा आई थिंक सिक्सटीन हो जाएगा ना, ये ये हो जाएगा सिक्सटीन और हम्म, यहाँ से आ जाएगा आपके पास में 19 और 19 अपॉन आ जाएगा 8। आई थिंक यही आपको प्रूव करना है, 19 रेशियो 8 प्रूव करना है, यही प्रूव करना, तो हमने कर दिया। तो ये आ गया हमारे पास में T two ratio T one that is nineteen upon eight. इस टाइप से हम इसको प्रूव करेंगे। अब देखो नेक्स्ट जो QUESTION है, नेक्स्ट जो QUESTION है उसको थोड़ा सा पढ़ें आप। ये कह रहा है कि a hollow weightless hemisphere filled with liquid is suspended freely from the point in the, uh, rim of the, uh, its base. Base की जो रिम है उससे इसको इस पर लटकाया गया। So that the thrust on the plane base is to the weight. ठीक है, रेशियो कह रहा है, रेशियो कह रहा है, रेशियो लेना आपको बेस और वेट का, इसका लेना बेस और वेट का रेशियो ये होगा। अब देखो बेस पर हमने यहाँ पे निकाल रखा है टी वन, टी वन जो है वो उसकी बेस पर लगने वाला है। तो यहाँ पर क्या लिख देते हैं, क्या लिख, इसको देखो सेम डायग्राम सेम सारी सारा काम वही करना है। तो यहाँ से ना एक बात ध्यान रखो, तो क्या लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, हमने क्या निकाल रहा बेस पे हमने इसका प्रेशर निकाल दिया, कितना आ रहा है हमारे पास में eight upon root seventy three rho pi R A cube, A cube ले लो, इसकी रेडियस हमने ए ए ले लिया भैया, रेडियस हमने ए ले लिया। अब वेट निकालना, वेट क्या होता है, नाउ नाउ वेट निकाल लो, इसको हम इक्वेशन नंबर फाइव कह देते हैं। आई थिंक हमने ऊपर, ऊपर हमने कितना दिया होगा, थ्री टू ही दिया गया, चलो हम यहाँ पे इसको थ्री दे देते हैं, इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर थ्री। अब देखो यहाँ से W निकाल, W is equals to क्या होता है भैया, एम जी होता है, ठीक है। अब W is equals to M G हो गया तो यहाँ से जो M होता है वो क्या होता है, रो इंटू we. अगर डेंसिटी की बात करें तो मास अपॉन वॉल्यूम होता है, तो ये हो जाएगा रो वी जी। अब देखो यहाँ से rho into G into V मतलब क्या हो जाएगा, वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर क्या होता है, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम होता है two by three, four by three pi R cube होता है तो उसका आधा कर दो टू बाई थ्री हो जाएगा, तो two by three pi A cube हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्या करना आपको, ये कह रहा है कि वेट पर आपको उसका प्रेशर का डिवाइड करना है, तो क्या करना, equation number three upon equation number four का डिवाइड कर दो, तो ये आ जाएगा आपके पास में rho G two by three pi A cube हो जाएगा, अपॉन में क्या आ जाएगा आपके पास में एट बाई सेवेंटी थ्री, और ये हो जाएगा रो जी पाई ए क्यूब। अब देखो सिंपल सा pi A cube pi A cube cut गया, रो जी रो जी कट गया। अब क्या मिल रहा है आपको, ये टू इससे कट गया फोर टाइम्स, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा रूट सेवेंटी थ्री, ये हो जाएगा फोर, इस थ्री से जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेल्व हो जाएगा। यही रेशियो आपको चाहिए था, यही रेशियो आपको चाहिए था। आई थिंक ट्वेल्व, ट्वेल्व मिल रहा है ना, आगे ट्वेल्व मिल रहा है ना, तो, आ, ट्वेल्व भी ऊपर आएगा ना, एक सेकेंड, ट्वेल्व मिल रहा है तो यार इसका उल्टा कर दो, टी अपॉन डब्ल्यू कर दो तो ट्वेल्व रेशियो सेवेंटी थ्री हो जाएगा। ये पूछ रहा होगा आपसे, ठीक है, उल्टा कर लो, ये मिल जाएगा। तो इस टाइप से हमने दो QUESTION इंपोर्टेंट कर लिए। अब देखो अगर आपको ये QUESTION पूछे तो आपको क्या करना है, ये वाला पोर्शन नहीं करना है। अगर नीचे वाला QUESTION सेकंड QUESTION पूछे तो इतना वाला पोर्शन नहीं करना, यानी कि कर्व सरफेस आपको नहीं निकालना, सिर्फ बेस पे निकालना। अगर आपको ये वाला QUESTION पूछे तो आप ये कर सकते हैं। बस इतना सा डिफरेंस था, इसलिए हमने इस दोनों, इसको दोनों QUESTION को एक ही वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश की। आई होप आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and for more videos अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लो यार, ठीक है। चलो okay, thank you, bye bye. So बहुत बहुत धन्यवाद आपका, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को Share करें, Like करें। Thank you, bye bye.